हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे bihar board agriculture class twelfth का लेक्चर एट जो है, आज पढ़ेंगे new topic क्या है, यानी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है। तो आज क्या पढ़ेंगे, लेक्चर एट में पढ़ेंगे आज डहलिया। डहलिया इसके पहले जितने भी लेक्चर मैंने पढ़ाए हैं तो उसको आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि जितने भी लेक्चर है इंपॉर्टेंट है। सिलेबस अब जो है आपका समाप्त होने वाला है। तो चलिए पढ़ते हैं आज क्या डहलिया, लेक्चर एट पढ़ते हैं आज का। तो डहलिया क्या है, यह एक बहुवर्षीय कंदीय पौधा है। क्या है, कंदीय पौधा है, और जिसे माला बनाने के साथ साथ कर्तित पुष्पों के रूप में भी उपयोग किया जाता है। इसे स्पष्ट क्या होता है, यह पुष्प है, यह बहुवर्षीय है, ठीक है, पहला बात। कंदीय पौधा है, दूसरा बात, जिसे माला बनाने के साथ साथ कर्तीय पुष्पों के रूप में भी उपयोग किए जाते हैं। कर्तीय सजावट के रूप में भी, कर्तित यानी कट कट काट के भी उसका प्रयोग किया जाता है, सॉरी मतलब सजा के उसका प्रयोग किया जाता है। यह एस्टी एस्ट्रिएसी कुल का सदस्य है, एस्टरिएसी कुल का सदस्य यानी फैमिली इसका क्या है, एस्टेरिएसी है इसका सदस्य, जिसे बेरी विलिस के नाम से भी जाना जाता है। इसे बेरी विलिस के नाम से भी जाना जाता है, डहलिया बेरी विलिस के नाम से जाना जाता है। उत्पत्ति स्थल क्या है, कुछ जातियों की उत्पत्ति मैक्सिको से हुई है और मध्य अमेरिका में हुई है। कुछ जातियों की उत्पत्ति मैक्सिको और मध्य अमेरिका में हुई है। मैक्सिको और मध्य अमेरिका में जो है इसका उत्पत्ति हुई है। उत्पत्ति स्थल किसमें, वर्ल्ड न्यूज सफ़ेद जो है ये सफ़ेद कलर का होता है। वर्ल्ड न्यूज किसमें इसका वैरायटी है, अंगोरा, ये भी सफ़ेद ही होता है। और फ्रंट से फ्रंट रो खुबानी गुलाबी होता है, ठीक है, फ्रंट रो इसे खुबानी भी कहा जाता है, गुलाबी कलर का होता है। तो आगे क्या है, जलवायु। जलवायु इसका कैसा होगा, यानी क्लाइमेट जिसे कहते हैं। पुष्प कलिका की विकास दर तापमान बढ़ने से बढ़ती है और सबसे अच्छी गुणवत्ता के जो है, आगे देखते हैं क्या है, यानी तापमान के अनुसार क्या होता है, पुष्प कलिका की विकास दर तापमान बढ़ने से बढ़ती है और सबसे अच्छी गुणवत्ता के जो है गुणवत्ता के पुष्प 25 डिग्री सेल्सियस दिन के तापमान पर तथा 16 डिग्री सेल्सियस रात के तापमान पर पाए जाते हैं, पाए गए हैं या पाए जाते हैं, ठीक है। अधिकांशतः किस्मों में 12 से 14 घंटे की प्रकाश की अवधि पर अच्छा पुष्पन होता है। तो मेनली क्या कह रहा है, यानी तापमान बढ़ता है तो क्या होता है, विकास जो है, विकास दर तापमान बढ़ने से बढ़ता है और सबसे अच्छी गुणवत्ता के पुष्प यानी सबसे अच्छी गुणवत्ता का पुष्प कैसे होगा, 25 डिग्री सेल्सियस जो है तापमान दिन में होना चाहिए, सोलह डिग्री सेल्सियस रात तापमान पर रात में अच्छा होता है। अधिकांशतः किस्मों में बारह से चौदह घंटे की प्रकाश की आवश्यकता होती है, अच्छा वो पुष्पन जो है होता है, बारह से चौदह घंटा जो है प्रकाश होगा तब। आगे क्या है, इसका मृदा यानी मिट्टी जिसे कहते हैं, मृदा इसके लिए क्या क्या होगा, डहलिया को ज़्यादातर गहरी उपजाऊ हल्की अम्लीय नम भूमि में उगा सकते हैं। डहलिया को ज़्यादातर गहरी उपजाऊ हल्की अम्लीय नम भूमि में उगा सकते हैं। क्या होना चाहिए? गहरी उपजाऊ होना चाहिए, हल्की अम्लीय भी होना चाहिए, नम भूमि में उगा सकते हैं, हल्की अम्लीय भी होगा तो चलेगा। पीएच छः से सात के मध्य होना चाहिए, पीएच छः से सात के मध्य होना चाहिए। इसका मतलब ठीक है, ऐसा नहीं कि अम्लीय बहुत ज़्यादा होना चाहिए, हल्की अम्लीय। प्रवर्धन दहलिया को बीज, कंदों, जड़ों के विभाजन और तनों के कर्तन द्वारा प्रवर्धित किया जाता है। यानी बीज से, इसके कंदों से, जड़ों से जो है कंद हो गया उसका स्टीम वगैरह जो भी है उसे कहा जाता है। और तनु, तना वना हो गया, स्टीम जिसे तना कहा जाता है, और कंद भी हो गया। इस सबसे क्या होता है? प्रवर्धन होता है, कर्तन द्वारा प्रवर्धित किया किया जाता है। उपज कितना होगा? आठ से दस पुष्प प्रति पौधे उपज उपज जाते हैं, ठीक है। आठ से दस पुष्प जो है प्रति पौधे उपज होते हैं। और डहलिया में इतना ही है आज के वीडियो में। अगर चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए। आपका एक लाइक और सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। अब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।